आज मैं आपको एक चिकन की मज़ेदार रेसिपी शेयर करने जा रहे हूं जिसका नाम है सुखा चिकन इसको आप परोटी के साथ चावल के साथ या फिर यसे ही स्टाटर में खा सकते हैं यह बहुत ही यम्मी लगता है खाने में आए शुरू करते हैं यह चिकन की यह रेसिपी पहले यहां पर चिकन को वैलनेट करते हैं यहां पर मैं 725 क्रम चिकन ले हूं इसमें दो चमच भीनेगा डालेंगे नहीं तो आप नीमू का रस पी डाल सकते हैं एक चमच हल्दी एक चमच नमक तो से तीन चमच मस्टर्ड ओयल लिहां पर डाल रहे हूं सरसु का तेल बस इसको मिक्स केजिए अच्छा से इसको एसे मिक्स करने के बाद आप उसको मिनीमम आधा घंटे के लिए इसे मारनेट करके छोड़ दीजिए नहीं तो दो घंटे के लिए फ्रीज में एसे रख दीजिए कबर करके इसको फ्रीज में रख दीजिए यहां पर कड़ाई में दो से राई टेबल स्पून मॉस्टर डावल लिए हूं इसमें अभी मारनेट किया हुआ चिकेन को डाल के फ्राय करना है एक एक करके डालिए पूरा डालेंगे तो इसके तो पानी है वो आ जाएगा उपर यह देखें में सारा चिकन यहां पर डाल दी अभी इसको हाई फ्राय करेंगे ताकि उसका जो सारा पानी है वो चल दाएगा यह देखिए इसका पानी जो है वो बहुत कम हो गया है अल्मोस्ट पानी चल गया है अब इसको प्लेट में निकाल देंगे और एक बड़ा चमच देल उसी पैन में डाला है यहां पर थोड़ा तेज बता प्रदाल चीनी और थोड़ा ही लाईजी को थोड़ा से ऐसे ही गरम करेंगे इसके बाद इसमें एक चमच जीरा जीरा थोड़ा फ्राय होने के बाद इसमें दो बड़ा कटा हुआ प्यास डलेंगे इसको प्यास को गोल्डन ब्राउन होने के तक फ्राय करना है देखें प्यास का कलर चेंज हो गया है यह जो गरम मसला हम डाले थे इसका काम हो गया इसको अभी निकाल देंगे डालचीनी और इसको अभी उसमें दिंजर गालिक पेस्ट आलेंगे दो से तीन चमज इंजर गालिक पेस्ट थोड़ा से मिक्स करेंगे इसमें एक चमज हल्दी एक चमज चिली पौडर अधा चमज जीर पौडर अधा चमज धन्या पौडर और एक चमा चिकेन मसाला इसको थोड़ा मिक्स करेंगे एक से दो मिनिट तक इसको एक से मिक्स करेंगे थोड़ा सा पैसे पानी डालके मिक्स करेंगे फिर कबर करके उसको थोड़ा तीन से चार मिनिट तक कूप करेंगे तकि मसाला ठीक से बख जाए यह देखिए मसाला तेल छोड़ दिया है यह हो गया है मसाला हो गया अभी यह अब है मैं एक बड़ा टमाटर को इससे ग्राइन करती हूं अभी इसमें डाल देंगे मसाले में थोड़ा सा नमक टमाटर पकने के लिए अभी थोड़ा मिक्स करेंगे इसको फिर से कबर करके तीन से चार मिंट तक इसको कूप करेंगे चार मिंट के बाद दे देखिए मसाला अच्छे से कूक हो गया है तेल उपर आ गया अभी जो फ्राय किया हुआ चिकन इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक क्योंकि हम मारिनेट के टाइम नमक डाले थे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया इसको मिक्स करेंगे ताकि यह अच्छे से मसाले के साथ मिक्स हो जाए इसको पांच मिट तक कुप करेंगे बीच बीच में इसको इसे मिक्स करना है क्योंकि नहीं तो लग जाएगा मसाला इसको ज्यादा पांच में से ज्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि पहले से ही चिकन में फ्राइ करके रखी थी नहीं तो हाड चिकन हाड हो जाएगा इस दिखी पांच मेंट हो गया अभी थोड़ा इसमें पानी डलेंगे एक कब से थोड़ा कम पान डालना है थोड़ा से मिक्स करके इसको फिर से कुक करेंगे 15-20 मिनिट तक मीडियम फ्लेम में उसको कुक करना है चिकन जो है अच्छे से कुक हो गया है लेकिन हमें यह सुखा चिकन बना रहे है तो यह ग्रेवी को पूरा सुखा करना होगा इसलिए फ्लेम को पूरा हाई करके अभी उसको ऐसे ही बिनना कबर के कुक करना है यह देखिए पुरा ग्रेवी जो है पुरा थीक हो गया है और फेक्ट कांसिस्टेंसी हो गया है इसमें अभी इसे दो चमज में इसे कासुर में थिली हो इसको डाल के थोड़ा सा मिक्स करेंगे इसको कबर करके पूरा लो फ्लेम में एक से दो मिनिट तक कुक करेंगे जस्ट वान टू टू मिनिट्स बस इसका जो फ्लेवर है इस चिकल में आ गया बहुत ही अच्छा आरोमा है इसका अभी ग्यास को आफ करके इसको इसे कवर करके दस मिनिट के लिए छोड़ देंगे उसके बाद सब करेंगे यह रेडी हो गया चलिए सब करते हैं यह देखिए जितना अच्छा दिख रहा ह उतना है ज्यादा टेस्टी होता है बस इसको चावल रूटी के साथ एंजोई किजी अगर यह रेसिपी आपको पसन आई तो प्लीज लाइक और शेर दिस वीडियो और सब्सक्राइब तो माई चानल थैंक यू